नगर पंचायत जजयपूर में आयोजित इंक्यावन कुंडिय रुद्र महा यग्य एवं सिवपुराण कथा का हुआ आयोजन हुआ यह आयोजन 7 फरवरी से 18 फरवरी महा सिवरात्री तक हुआ सहस्त्रधारा के पस्चात आयोजन संपन्न हुआ है आपको बता दे कि 7 लाग पंच मुखी रुद्राक्ष से बने सिवलिंग की रुद्राक्ष यात्रा दिलास्पूर जिले से प्रारंब होकर 5 जिलोग से भ्रमण करते हुए 7 फरवरी को जयजयपूर पहुँची थी जिसके बाद 59 कुंडिय रुद्र महायग्य एवम स्विपूरान कथा का आयोजन किया गया साथ ही पंच मुखी रुद्राक्ष से बने 15 फिट का सिवलिंग विराजित किया गया था यह आयोजन 7 फरवरी को प्रयरंब हुआ था और 18 फरवरी महा सिवरात्री को सहस्त्र धारा के पस्चाज संपन्न हुआ साथ ही 19 फरवरी को पंच मुखी रुद्राक्ष का वित्रण किया गया इस दोरान 59 कुंडिय रुद्र महायग्य के प्रधान य जमान ज्यानकी सत्यन रहेंड चंद्रा ने कहा कि यह 59 कुंडिय रुद्र महायग्य का आयोजन छेतर की सुक सांती और सम्रिध्धी के लिए किया जा रहा है यह आयोजन साथ फरवरी को 5000 महिलाओं की कलस यात्रा के साथ सुरू हुआ था महासिवरात्री के दिन स्यूपुरान कथा और 59 कुंडिय रुद्र महायग्य का पूर्णा होती हुई है और सहस्त्र धारा हुई है यह यग यह बहुत ही हर्सो उल्लाष के साथ संपन्न हुआ है छेत्र के हजारो लोग यहाँ आये और सवा लाग पंच मुखिरू द्राक्ष से बने सीवलिन्ग पर जल अभिसे किया कहा जाता है कि एक पंच मुखिरू द्राक्ष एक सीवलिन्ग के बराबर होता है यहां जितने भी स्रत धालू आए हैं जिनों ने जल से अभिसे किये हैं तो सवा लाक सिवलीन पर जल अभिसे किये हैं महासिव रात्री के परो पर यहां हमारा यग्य संपन्न हुआ है